नमस्कार, मैं हूं स्मृति झा और आप देख रहे हैं द Sootradhar. कहते हैं कि हनुमान जी एक ऐसे देवता हैं जिनसे कलयुग भी भय खाता है। कलयुग में अपने भक्तों की रक्षा के लिए हनुमान जी सदैव तत्पर रहते हैं। इसके कई प्रमाण भी हैं, उनमें से एक आज हम आपको सुनाएंगे अपने खास सेगमेंट में। बात है साल उन्नीस सौ अंठानवे की, जब अयोध्या के प्रसिद्ध हनुमानगढ़ी मंदिर में आतंकवादियों ने बम लगा दिया था। बम पुलिस और बम निरोधक दस्ता को नहीं मिल रहा था, तब एक वानर ने बम को डिफ्यूज किया था। लोग कहते हैं कि वह वानर नहीं स्वयं हनुमान जी ही थे। चलिए सुनाते हैं आपको पूरी कहानी।
बात उन्नीस सौ अट्ठानवे की है। उस समय मीडिया ने इस घटना को प्राथमिकता नहीं दी थी। बाद में यूपी पुलिस के एनकाउंटर स्पेशलिस्ट और सुपर कॉप अविनाश मिश्रा ने खुद एक इंटरव्यू में इस घटना का जिक्र किया था। इस घटना को हाल ही में वेब सीरीज Inspector Avinash में भी दिखाया गया है। बात वर्ष उन्नीस सौ अट्ठानवे की है, जब आतंकियों ने राम की नगरी अयोध्या को दहलाने की साजिश रची थी। इसके लिए करीब 20 किलो आरडीएक्स अयोध्या भेजा गया था। कई बम अयोध्या के प्रसिद्ध हनुमानगढ़ी मंदिर में भी लगाए गए थे। इसके इनपुट्स उत्तर प्रदेश के एसटीएफ यानी विशेष पुलिस दस्ते को मिली। एसटीएफ व पुलिस ने तत्परता से कार्य करते हुए अधिकांशतः आरडीएक्स को समय रहते जब्त कर लिया था। लेकिन एक आतंकी बम निरोधक दस्ते का भेष बनाकर अयोध्या के सबसे प्राचीन हनुमानगढ़ी मंदिर में घुस गया और उसने टाइमर सेट करके वहां ठंडे पानी की मशीन में बम लगा दिया। बम लगाकर भाग रहे आतंकी को पुलिस ने पकड़ लिया। उससे पूछताछ शुरू की गई। तब तक बम विस्फोट में केवल एक मिनट का ही समय शेष रह गया था। Inspector Avinash मिश्रा के नेतृत्व में यूपी पुलिस की टीम ने पूरे मंदिर परिसर की खाक छाननी शुरू कर दी। सभी डर और मौत के साए में टाइम बम खोज रहे थे। मंदिर का हर एक कोना, हर एक गलियारा छान मारा गया, पर बम नहीं मिला। इस दौरान पुलिस वालों की नजर मंदिर के प्रांगण में बने ठंडे पानी की मशीन के पास एक छोटे वानर पर पड़ी। वह वानर बैठकर अपने हाथों में दो तार लिए उनसे खेल रहा था और मुंह में लेकर चबाए जा रहा था, जैसे कुछ काट रहा हो। पुलिस को अंदेशा हो गया कि हो ना हो इसी मशीन में बम फिट किया गया है। उन्होंने उस वानर के मुंह से तार छुड़ाने के लिए केले उसकी तरफ फेंके।
केले जैसे ही उस वानर की ओर फेंके गए, वानर ने अपने आसपास पुलिस वालों को देखा और वो तार छोड़कर बिना केले लिए वहां से उतरकर चला गया। बम निरोधक दस्ते ने तुरंत पीने के पानी की मशीन से बम बरामद किया और उसे निष्क्रिय करने की कोशिश करने लगे। बम निरोधक दस्ते के ऑफिसर ने आवाज दी, सर, इस बम को तो डिफ्यूज किया जा चुका है। ये देखिए, टाइमर तीन सेकंड पे रुक चुका है। उस छोटे से बंदर ने तार काटकर बम को फटने से रोक दिया है। इतना सुनने के बाद सभी की नजरें उस बंदर को तलाशने लगीं। कुछ ही देर में सारे पुलिस वालों ने हनुमानगढ़ी मंदिर के शिखर पर उस छोटे से वानर को देखा जो शिखर के कलश को सहला रहा था।
भक्तों का मानना है कि वह वानर कोई और नहीं, स्वयं हनुमान जी ही थे, जो दुनिया को यह संदेश देने के लिए आए थे कि अयोध्या प्रभु श्री राम की नगरी है और जब भी आवश्यकता होगी वो इसकी और अपने भक्तों की रक्षा के लिए प्रकट होते रहेंगे। आशा है आपको ये कहानी पसंद आई होगी। ऐसे ही और कहानियां सुनने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन एक्टिवेट कर लीजिए। बहुत बहुत आभार।